Hello guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब लोग? आई होप सब अच्छे ही होंगे। और आज मैं आपके लिए एक ऐसा प्रोडक्ट review के लिए लेके आई हूँ जो हर घर की ज़रूरत होती है। ये है एक आयरन steamer जो कि है krissKross की तरफ से। और गाइस ये इतना अच्छा steamer है और अकॉर्डिंग टू your need है कि आपको किस टाइप्स के क्लोथिंग पे आप इसको करना चाहते हो, हर एक क्लोथिंग पे जाता है। तो डिटेल में हम इसके बारे में बात करेंगे। आज मेरे साथ मेरी गुड़िया भी review करेगी। तो हम अनबॉक्सिंग अनबॉक्सिंग कर लिया था इसकी पहले ही। ये एक लिंट रिमूवर ब्रश आता है जो कि किसी काम का नहीं है और बेकार ही उन्होंने डाला हुआ है ये। और ये है आपका steamer. और मेरे बालों को थोड़ा सा इग्नोर करिएगा क्योंकि सर्दी के मौसम में ऐसे ही हो जाते हैं यार, और मन भी नहीं करता इनके साथ कुछ करने का। तो ये Water Tank है, ये आपकी मशीन है, ये इसका हेड है जहाँ पे सेवन होल्स हैं स्टीम के लिए। और ये एक रैप है इसके ऊपर जो कि आप हटा के इसको यूज़ कर सकते हो। और मैंने भी इसको हटा ही दिया था और मैं आपको दिखा रही हूँ, ये हल्का सा Pink कलर में है। यहाँ पे एक ये बटन दिया हुआ है, साथ में इसको ऑन ऑफ करने का सिस्टम है। यहाँ पे स्टीम बाहर आने लगती है इसको ऑन ऑफ करने से। यहाँ पे थ्री मोड्स गिवन है, पावर ऑफ बटन है। तो मैं आपको धीरे धीरे करके बताती हूँ किस किस तरीके से क्या क्या काम करेगा। ये Water Tank का बटन है जो कि थोड़ी सी मेहनत लेता है, उसके बाद रिमूव होता है। यहाँ पे एक होल गिवन है Water Tank के लिए जहाँ से आप पानी इसको डाल सकते हो। और यार सॉफ्ट वाटर या आरओ का वाटर ही जाएगा इसमें, कोई अदर आप नॉर्मल वाटर नहीं यूज़ कर सकते हो इसमें, ठीक है। और लीकेज प्रूफ है और आप देख सकते हो इस टाइप से आप हॉरिजॉन्टली वर्टिकली आप दोनों ही टाइप से इसको आयरन कर सकते हो अपने क्लोथ्स पे। और यार आपको वर्टिकली करनी पड़ी, हॉरिजॉन्टली क्या करोगे फिर आप, आप ले ही किस वजह से रहे हो। ये मैंने आपको बताया, ये हेड गिवन है जो कि किसी काम का नहीं है। लिंट रिमूवर के लिए इन्होंने बोल रखा है बट ये उस काम का नहीं है। और यहाँ पे अच्छी खासी कॉर्ड गिवन है। यार ये मुझे स्विच समझ में नहीं आया और ये कहीं भी नहीं रुक रहा था मेरे घर में किसी बोर्ड में। यहाँ आपको देखो मैं मोड्स दिखा दे रही हूँ, ये रेड लाइट ब्लिंक हो रही है जब मैंने इसको प्लग इन करा है, ठीक है। रेड लाइन ब्लिंक होगी जब आप इसको प्लग इन करोगे और ये थर्टी सेकेंड तक कॉन्टिन्यूसली ब्लिंक करेगी और थर्टी सेकेंड के बाद ये स्टीम प्रोड्यूस करना स्टार्ट करेगी। तो आप देख सकते हो यहाँ पे इसने स्टीम प्रोड्यूस स्टार्ट कर दी है। और मैंने ये जो जहाँ पे मेरी फिंगर है वहाँ पे मैंने इसको बटन को दबाया और स्टीम प्रोड्यूस स्टार्ट हो गई इसमें। आप प्लीज़ ध्यान रखिए, बहुत तेज स्टीम प्रोड्यूस करता है, आपका हाथ जलने का डर रहेगा। तो आप अपने हाथ में कोई भी प्रोटेक्टिव ग्लव्स आते हैं। और यहाँ पे मैंने क्या करा, अपने कैमरा पे पहले भी स्टीम मार ली थी और बाद में भी स्टीम मार ली। कैमरा ने काम करना ही बंद कर दिया ठीक से। और आप देख सकते हो, अगर आपको दिख रहा हो स्टीम किस पावर से निकल रही है इसकी। इसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ, ये एक वूलन की कुर्ती है जिसको आप देख रहे हो किस टाइप से इस पर आप देख सकते हो ये सलवटें पड़ी हुई हैं। अब मैं आपको धीरे धीरे, सॉरी धीरे धीरे क्या मैंने यहाँ फास्ट मोड कर रखा है, पूरा फुल स्पीड में मैं आपको करके दिखाती हूँ किस टाइप से कुर्ती लगेगी। और आप देखते जाइए गाइस, थोड़ा सा मेहनत वाली चीज़ है यहाँ पे। और आप देखो, आप देख सकते हो कि किस टाइप से यहाँ पे रिंकल्स रिमूव हुए हैं। और बिल्कुल ही परफेक्ट तरीके से रिंकल्स रिमूव हुए, हो गए थे और बाजू पे रिंकल रह गए थे क्योंकि मैंने बाजू नहीं करी थी। यहाँ पे कॉटन की शर्ट है जो कि हाफ हाफ पे मैंने आपको दिखाऊँगी मैं। यहाँ पे लाइट चली गई और ये देखो हाफ पे मैंने आयरन करा था और हाफ पे नहीं करा था। आप बैक जाके देख लेना, नहीं तो लॉन्ग वीडियो हो जाएगी, इसलिए मैंने फास्ट फॉरवर्ड मोड में इसको शूट करा है। तो यहाँ पे मैंने एक ये कुर्ती करी है, स्टीम की वजह से कैमरा पे स्टीम जा रही थी यार, तो उसके लिए सॉरी। यहाँ पे भी आप देख सकते हो, आप देख सकते हो बिल्कुल जहाँ पे रिंकल्स हैं और जहाँ पे रिंकल्स नहीं है तो कितना फ़र्क है। गाइस एक काम की चीज़ है, ऐसा नहीं है कि काम की चीज़ नहीं है। जो डेली क्लो डेलिकेट्स जो क्लोथ हैं आपके पास, उसके पास तो हंड्रेड परसेंट जाने वाली है और थोड़े जो हैवी क्लोथ हो जाते हैं उन पर नहीं जाएगी ये। बाकी ओवरऑल अच्छी है। यहाँ पे मैं आपको एक बार इस पर मोड्स दिखा देती हूँ। तीन मोड्स हैं इसमें। ये ऑरेंज मोड है जो फर्स्ट मोड है जिसमें बिल्कुल लो काम करेगा, ये बिल्कुल हल्की स्टीम निकलेगी। सेकंड मोड है जिसमें थोड़ी ग्रीन है, थोड़ी ज़्यादा ही ये स्टीम प्रोड्यूस करेगा। और लास्ट जो है बिल्कुल मैक्सिमम वाला, उसमें तो फुल स्पीड में स्टीम प्रोड्यूस करेगा। ठीक है गाइज, अपना हाथ वाथ बचा के, और आपको लगेगा बेटी के हेड के पास है, नहीं ये बहुत ऊपर था, स्टीम ऊपर जा रही थी। गाइज लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। If you want to buy this तो मैं amazon का लिंक, मैंने amazon से परचेज़ करा है, मैं वहाँ से लिंक डाल दूँगी। ये मैंने टू हंड्रेड वो sorry two thousand two hundred something का मैंने बाय करा है। आप भी इसको देख लीजिएगा अगर आपका मन है, इसको आपका बजट अलाउ करता है इसको बाय करने के लिए। बाकी अगर और कुछ आपको जानना हो तो गाइस तो comment me in the comment box और बाय बाय, टेक।